बहुत समय पहले की बात है एक राजा को उपहार में किसी ने बाज के दो बच्चे भेंट किये वे बड़ी ही अच्छी नसल के थे और राजा ने कभी इस से पहले इतने शामदार बाज नहीं देखे थे राजा ने उनकी देखवाल के लिए एक अनुभवी आदमी को न्युक राजा ने बाजों की देखवाल कर रहे आदमी से कहा मैं इनकी उड़ान देखना चाहता हूँ तुम इने उड़ने का इशारा करो आदमी ने ऐसा ही किया इशारा मिलते ही दोनों बाज उड़ान भरने लगी पर जहां एक बाज आस्मान की उचाईयों को छूरा था वहीं दूसरा बाज उनना ही नहीं चाह रहा, राजा ने सवाल किया, जी हुजूर, इस बाज के साथ सूरू से यही समस्या है, वो इस डाल को छोड़ता ही नहीं, राजा को दोनों ही बाज प्रिय थे और वो दूसरे बाज को भी उसी तरह उनना देखने चाहते थे, अगले दिन पूरे राज्य में एलान कर दिया गया जो व्यक्ति इस बाज को उचा उड़ाने में काम्याब होगा उसे धेरों इनाम दिया जाएगा फिर क्या था एक से एक विद्वान आए और बाज को उड़ाने का प्रियास करने लगे पर हपतों बीच जाने के बाद भी बाज का वही हाल था वो थोड़ा सा उड़ता और वापस उसी डाल पर आकर बैठ जाता फिर एक दिन कुछ अनुखा हुआ राजा ने देखा कि दोनों बाज आसमान में उड़ रहे हैं उन्हें अपनी आखों पर यकीन नहीं हुआ और उन्होंने तुरंट उस वक्ति का पता लगाने को कहा जिसने ये कारनामा कर दिखाया था वह वक्ति एक किसान था अगले दिन वह दरबार में हाजिर हुआ उसे इनाम में सुण मुद्राएं भेट करने के बाद राजा ने कहा मैं तुमसे प्रसंद हूँ बस तुम इतना बताओ कि जो काम बड़े बड़े विद्वान नहीं कर पाए वो तुमने कैसे कर दिखाया मालिक मैं तो एक साधारान सा किसान हूँ मैं ग्यान की ज़्यादा बातें नहीं जानता मैंने तो बस वो डाल कार दी जिस पर बैठने का बाज आदी हो चुका था और जब वो डाल ही नहीं रही तो वो भी अपने साथी के साथ उपर उड़ने लगा दोस्तों हम सभी उचा उड़ने के लिए ही बने हैं लेकिन कई बार हम जो कर रहे होते हैं उसके इतने आदी हो जाते हैं कि अपनी उड़ान भरने की कुछ बड़ा करने की काबिलियत को भूल जाते हैं यदि आप भी सालों से किसी ऐसे काम में लगे हैं जो आपके सही पोटेंशल के मताबिक नहीं है तो एक बार जरू सोचिए कि कहीं आपको भी उस डाल को काटने की जरूरत तो नहीं जिस पर आप बैठे हैं धन्यवाद दोस्तों